सब्सक्राइब कीजिए learnbasics को और बेल आइकन को दबाइए कुछ नया सीखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft word में लीडर कैसे सेट करते हैं। ठीक है, Microsoft word पर बेसिक से लेकर एडवांस तक के वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया है, वहां से जाकर के आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल एक ओपन किया हुआ है। तो पहले समझ लेते हैं लीडर होता क्या है। आप देख सकते हैं कि टॉपिक जहां पर खत्म हो रहा है उसके बाद ये डॉट डॉट वाली लाइन बन रही है, इसी को बोलते हैं लीडर। और उसके बाद यहाँ पे पेज नंबर दिया हुआ है। तो इसको सेट करने पर आप जैसे ही यहाँ पर जब आपका टॉपिक खत्म होगा उसके बाद जैसे ही आप स्पेस बटन प्रेस करेंगे तो ये कर्सर आपका मूव करके यहाँ तक आ जाएगा। उसके बाद आप पेज नंबर टाइप कर सकते हैं। यानी कि ये डॉट डॉट आपको बार बार टाइप करने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक बन करके आएगा। अगर आपने डॉट सेट किया है तो डॉट बन करके आएगा, अगर आपने लाइन सेट की है तो लाइन बन के आएगी। उसमें दो तीन ऑप्शंस होते हैं, अभी जब यूज करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं Microsoft word के पेज पे। तो ये देखिए Microsoft word का पेज ओपन है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चैप्टर हमने यहाँ पर टाइप किया हुआ है। ठीक है, यहाँ से हमारा कर्सर शुरू हो रहा है क्योंकि आप देख सकते हैं कि रूलर हमारा यहाँ पे सेट है। अब हम ये चाहते हैं कि चैप्टर के बाद यहाँ पर हम जब पेज नंबर डालें तो बीच में लीडर बन करके आए। ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें लेफ्ट टैब सेट करना है। ठीक है, ऊपर की तरफ रूलर पे। वो कैसे सेट करेंगे, बस यहाँ पर नीचे रूलर में एकदम जस्ट नीचे ले जाकर के आपको क्लिक करना है। बस एक क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये एल नुमा साइन बन करके आ जाएगा। इसको हम बोलते हैं लेफ्ट टैब। ठीक है, यानी कि कर्सर हमारा यहाँ सेट हो गया। अब इसको यहीं पे छोड़ते हैं, उसके बाद चलते हैं होम टैब पे। ठीक है, होम टैब पे क्लिक कर दीजिए तो नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। हमको जाना है पैराग्राफ वाले ग्रुप पे। ठीक है, पैराग्राफ यहाँ पर आपको दिख रहा है, इसके बगल में छोटा सा एरो जैसा साइन दिख रहा है, इसको बोलते हैं पैराग्राफ डायलॉग बॉक्स। ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिए तो आपके लिए पैराग्राफ का डायलॉग बॉक्स देखिए जो ओपन हो गया। अब यहाँ पर हमको जाना है नीचे टैब्स में, यह है टैब्स, इस पर क्लिक कर दीजिए तो ये देखिए टैब्स का एक छोटा सा विंडो ओपन हो गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो लेफ्ट टैब दिखा रहा है, एक पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर पे दिखा रहा है, एक twelve point two five centimetre पे दिखा रहा है। तो 2.25 सेंटीमीटर वाला ये है, यानी कि इधर देख सकते हैं ये वाला है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो पहले वाले को हमेशा नहीं लेते हैं, दूसरे वाले को लेते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, हमको सेलेक्ट करना है 12.25 जो कि ये वाला है। ठीक है, ये वाला है, तो हमने देखिए इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, बस इतना ही करना है। उसके बाद नीचे आइए, यहाँ पर अलाइनमेंट हमें टच नहीं करना है। यहाँ पर देखिए ये है लीडर का ऑप्शन। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नन ऑप्शन है, डॉट ऑप्शन है, डैश ऑप्शन है और सीधी लाइन ऑप्शन है। तो मान लीजिए कि हम यहाँ पे सीधी लाइन सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पे सीधी लाइन सेलेक्ट कर ली। उसके बाद यहाँ पर जैसे ही आप ओके बटन प्रेस करेंगे तो आप देखिए क्या होता है। आप देखिए जैसे ही हम अपने कीबोर्ड में टैब बटन प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि लीडर बन गया। ये देखिए बन गया। अब यहाँ पर आप पेज नंबर वन मान लीजिए यहाँ पे टाइप कर देते हैं, उसके बाद इंटर प्रेस करिए, उसके बाद चैप्टर यहाँ पे टू टाइप करिए, उसके बाद जैसे ही आप टैब प्रेस करेंगे तो देखिए फिर लाइन बन करके आ गई, फिर यहाँ पे पेज नंबर थ्री। इसी तरीके से आप बार बार लाइन ड्रॉ कर सकते हैं Microsoft word के पेज में। इसी को बोलते हैं हम लीडर।